तो आज मैं आपको एक बहुत इंबॉर्टन चीज बताने जाना हूँ पूरा वीडियो देखना, स्किप मत करना, शेयर करना ताकि लोगों को ये महत्पूर जैंकारी दिल सके अब आप ये नेखिए कि हम लोग से इस्बूक सोशल मीडिया थाफी जादा यूज़ करते हैं और सोशल मीडिया पे हम लोग जो भी एक्टिविटी करते हैं जब भी हम कुछ फेस्बूक पर करने जाते हैं तो फेस्बूक हमारी हर चीज को रिकॉर्ड करता है पेस्बूक ये बताता है कि आप में जैसे शूज दूंडे अमेजन पर दूंडे तो दूसरी और दस वेबसाइट दिखा देगा कि आपको शूज यहां मिलेंगे आप अगर नमकीन ढूंडते हो तो नमकीन और स्नैक्स के वारे में सारी इंफर्मिशन दूसरी वेबसाइट के आने शूज हो जाती है आप अगर पेडियम से अपना बिल पे करते हो तो अमेजन के एक आप्शन देता है कि आप यहां से भी पेई कर सकते हो यानि आपके इस फोन की सारी एक्टिविटी पेजबुक रिकॉर्ड कर रहा है सारा डेटा आपके फोन का पेजबुक के पास है इस तरह से कोई भी डेटा अगर लीक होता है तो यह हमारे लिए घातक है सबसे बड़ा रुकसान है पेजबुक के जरीए कुछ हैकर्स आपके अकाउंट को हैक करते है दूसरों से पैसा डिमांड करते है कई बार आपको पता लगता है कि आपने कुछ किया ही नहीं और आपके पैसे बैंक खाते से उड़ गए पूरा फोन हैक हो जाता है तो उसके कुछ सेफटी फीजर्स हैं जो मैं बताने जा रहा है जब भी आप फेस्बुक लॉग इन करें तो आप कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स का ध्यान रखिए कि आपने कुछ सेक्यारिटी फीचर्स जो है ना इनेवल करने ही कैसे आप जब भी अपने मोबाइल से फेस्बुक लॉग इन करते हैं तो यहाँ पे तीन लाइने दिखाई देगी पहला होगा होम दूसरा होगा विडियो तीसरा होगा गृप्स चौता होगा नोटिविकेशन बेल और यह तीन लाइने दिखाई दिख रही हैं अब आप इसको टच करिए टच करने के बाद आप जाएंगे नीचे स्क्रॉल करके सेटिंग्स एंड प्राइविसी में सेटिंग्स एंड प्राइविसी में जाने के बाद आपको यहाँ पे settings नजर आएगी general settings में जाएंगे आप जब आप general settings में जाएंगे तो इसको scroll करिए धीरे धीरे scroll करिए यहाँ आपको नजर आएगा your facebook information your facebook information इसको scroll करिए देने से और यहाँ पे नजर आएगा of facebook activity यह देखिए आप गौर से देखिएगा जैसे ही मैं इसको touch करूँगा तब मेरे को यहाँ नजर आएगा of facebook activity includes information that business and organizations share with us about your interactions with them such as visiting their apps or website यहने आप अपने apps से जो भी activity करते हैं उसको यह watch कर रहा है यह देखिए आप true caller cash करो adopt ptf, reader, weather and dadar, snapdale, और भी छोटे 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 वी मार्ट, ATM, ओमंग एप इस तरह से छोटे छोटे आप आप आपको नजर आएंगे यह सारी चीजे फेसबुक आपका डेटा ले रहा है तो इसमें कैसे करना है, क्या करना है मैं आपको बताता हूँ आप यहाँ देखिए यह आ रहा है clear history, सबसे पहले आप करेंगे यहाँ पे clear history अब आपकी यह सारी जो activities है, यह यहाँ से clear हो जाएगे आपने जैसे इसको clear किया, अगेन मैं बता रहा हूँ clear history, completely clear कीजिए your activity has been cleared सारी activities, you have no available activity to show at this time system मैं आप आएंगे यहाँ, accessing your information यह देखिए आप, सब clear हो गया फिर भी आपको अगर doubt है तो एक बार फिर से clear history कर लेजिए आप उसके बाद आएए, manage your activity has been cleared your manager of facebook activity इसमें आप password डाली अपना यह आगया page अब आपको यहाँ दिखाए देगा clear history इसको भी clear history कर लिजे हो गई your activity has been cleared अब आपको बैक जाना है more options next आपका step होगा more options more options पर आप जाएंगे तो नीचे नीचे आपको नजर आएगा manage your future activity manage future activity choose whether your all facebook activity is saved with your account select years को अब यह देखिए यह जो activities है how your activity may be used you may have seen ads for hotel deals if you have been visiting travel website you may have seen events for fitness classes if you have recently purchased or viewed sports viewer याने कि आप कुछ भी करेंगे वो यह view करेगा तो वापिस आपको नीचे manage your future activity पर click करना है अब देखिए यहाँ पर आपको नजर आएगा future of facebook activity keeping your future of facebook activity saved with your account allows us to personalize your experience तो इस चीज़ को आपको immediately यहाँ से off कर देना है turn off कर देना है जैसे ही आप इसको turn off करेंगे अब आपका data facebook के साथ या किसी भी तरह से और दूसरी website के साथ जो आप relate करते हैं वहाँ share नहीं किया जाएगा future of facebook activity अब absolutely close हो गई है activity you have turned off view and manage apps and website whose activity you turn off आप यहाँ से check कर सकते हैं activity that you have turned off if you choose to turn off activity from an app or website it will be listed here यह अभी चाहे तो आप personally listed करके और उनको भी आफ अलग अलग कर सकते हैं पर मैंने completely उसको turn off कर दिया है अब आप back आ सकते हैं back आ सकते हैं back आ सकते हैं इसके अलावा एक बार और back आ सकते हैं now you can see your facebook page यह information आपको कैसी लगी यह आप पता है क्योंकि यह information बहुत जरूरी है बहुत important है मैं अभी यहां बैठावा काम करते देख रहा था तो अचानक मेरे को याद आया कि यह चीज आपके साथ share करनी चीए याद रखिए मैंने एक अच्छी चीज आपके साथ share करिए आप भी अपने दोस्तों को aware कीजिए उनके साथ ये वीडियो share कीजिए मेरे चानल को subscribe कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा subscribe करवाए साथ में पास में लगा bell icon notification all के साथ active कीजिए और आपको यह जानकारी कैसे लगी कैसी लगी और यह भी मताईए कि आपके पास को यह जानकारी है तो मुझसे share कीजिए मैं आपकी जानकारी को pin करके लोगों तक पहुचाऊंगा धन्यवाद कर दो कर दो